। आजकी तारीख में दोस्तों पैसा कॉन नी कमाना चाता है अगर आप लोग सौफ़र डेवलप्मेंट करते हैं तो आप लोगों के लिए पैसा कमाना और भी असान हो जाता है और कुछ लोग के लिए एक मोटिवेशन भी होता है सब्सक्क्राइब संसरें क मोटिवेशन यह भी होता है वो अच्छे पैसे कर ने के बाद आज के इस वीडियो में आप लोगों को पांच तरी के बता हूं जिससे आप सौफ़े वाल टेक्निक को देखना आप बिल्कुर मत भूलिया क्योंकि वो मेरी अपनी परस्ताल ऐसी निंजा टेक्निक है जो आपको कोई नहीं पताएगा चलिए स्टार्ट करते हैं आप जह से पहले टेक्निक है को एक पहुत ही कॉमन टेक्निक है और आप लोगों ने सुनी होगी हो ब्लोग को टेक्निक पतावी होगी वहाँ फ्रीलांसिंग अपलोग अभग.com पे जा सकते हैं आप लोग Freelancer.com पर जा सकते हैं और भी बहुत अच्छी वेबसाइट से इसे People Per Hour जैसी एक वेबसाइट है People Per Hour.com यह बहुत कम लोगों को पता होती है आप लोग जाकर उसको विजिट कीजिए तीन महिने का ट्रायल होता है कोई स्पॉंसर्ट वीडियो नहीं है आप लोगों कि यह one way interaction ना रखते हुए मैं both sided interaction रखना जाता हूँ जिसमें मैं और आप दोनों लोग बात करेंगे और उसमें ऐसा करेंगे तो मुझे बहुत जादा अच्छा लगेगा तो पहली technique मैंने आप लोग को बता दी आप लोग Freelancing website पर जा सकते है यसे आपके project मिलने के chances बढ़ेंगे वह बढ़ते ही जाएंगे एकदम हिसाब किताब यहाँ पर ऐसा ही है कि आप अच्छे होते हैं अमीर होते हैं ना अमीर से अमीर बनते जाते हैं और अगर आप लोग को जो है नहीं मिलते हैं तो आपका account बन भी हो सकता है आप कितने भी अच्छे programmer हो तो programming के साथ साथ इसमें एक और skill की जरुवत होती है अच्छा proposal लिखना अब अच्छा proposal आप लोग कैसे लिख सकते हैं आप लोग सबसे पहले तो फाल्तू की English वहाँ पर ना भिढ़ाएं Google searcher के लोग क्या करते हैं इंग्लिश निकालते हैं ऐसी जो कि client को भी समझ में नहीं आती है वो भी देख के कहता है और भाई क्या लिखा हूँ एडिशनरी खोलने का तो time मेरे पास नहीं है तो आप लोग लिखे प्रोफेशनल इंग्लिश लिखें यह नहीं कहा रहा हूँ में इंग्लिश में ना लिखें नहीं आप लोग इंग्लिश में लिखें लेकिन ऐसी इंग्लिश में लिखें कि आप उसको convince कर पाएं कि यार मैं तुम्हारा जो काम है को कर दूंगा और मैं इस project को करने के लिए सबसे अच्छा बनना हूँ अब दो कैसे हो सकते हैं या तो आप उसका project करने के लिए बहुत अच्छे बंदे हो या आप उसका project करने के लिए बहुत अच्छे बंदे ना हो अगर आप उसका project करने के लिए अच्छे बंदे नहीं है तो यह यहाँ पर एक टेकनिक मैंने आप लोग को बतानी थी, वो यह है, आप लोग को बहुत सारे लोग बताएंगे, लेकिन यह उन ओर टेकनिक थी, अब यहाँ पर मैं एड़ करना चाहूँ का अपना मसाला, जो कि मेरा परसल एक्स्पियेंस दे मैंने सीखा है, आप लोग Facebook पर जाएगे, Facebook.com पर और वहाँ पर आप लोग को Freelancing के Groups मिल जाएगे, अब एक प्रॉब्लम यहाँ पर आती है, उस तरह की Groups में जाकर अपनी Personal Profile से बात करना, अगर आप लोग कंफरेबल हैं तभी करें, और अगर आप लोग कंफरेबल नहीं है, यह सब करने में तो म यहाँ पर भी आपकी Communication Skills काम आएगी, आप लोग क्लाइन को जता पाना है कि नहीं कि आप काम कर सकते हैं, यह जो चीज है, वो काम आएगी, तो यहाँ पर आपको बहुत निमाग से खेल खेलना है, अब मैं आता हूँ दूसरे तरीके में, पहला तरीका तो बहुत ही क्या आप करेंगा, कौन पैसे देगा, आप ब्लॉगर पर जाहिए, वर्डप्रास पर जाहिए, फ्री प्लेटफॉर्म आचकल खड़े होए, आपको कुछ नहीं करना है, आपको सिंप्ली अपना आर्टिकल देना है, आर्टिकल लिखिए, माली जा आपको Git आता है, आप ल लोग अलगता है कि हमारी वेबसाइट गूगल में रैंक नहीं करेंगे, इसलिए वेबसाइट नहीं बनाते हैं, जो कि एक बहुत घड़ी आजी सोच है, आप लोग ब्लॉगर डॉट कॉम पे अगर अपना एक ब्लॉग बनाते हैं, और उसके बाउस में आर्टिकल डालना जाएगा और एक टाइम में गूगल में रैंक जरूर करेगा, ऐसा कुछ नहीं है कि जो पुरानी वेबसाइट से वहीं गूगल में रैंक करते हैं, थोड़ा सा पेशन्स की जरूरत है आपको 6-7-8 महीने की, लेकि इवेंचोरी आपकी वेबसाइट रैंक जरूर से हो आप अपने परसनल लमाँ पर लगा दिजिए कि यहाँ पर मैं बैना डैट दूगा और जो भी बंदा पे करेगा इतने रुपे उसका बैं यहाँ पन लगाँ गाँगा, एथिकल एडवर्टाइजिंग में आप लोग खेलिए, नएथिकल एडवर्टाइजिंग मत करते हैं कुछ कुछ करके नहीं, ऐसा नहीं करना है, हमको एथिकल एडवर्टाइजिंग क्लिक कर वा लिया और कुछ भी कर लिया, कुछ भी हो गया, ऐसा नहीं, तो यहाँ पर हमको बहुत ही अच्छे से बहुत ही ध्यान रखते हुए इस काम को करना है, और Google Adsense हो इतना स् आप लोग को जो है बहुत अच्छा जो है success मिलेगी, यहाँ पर एक और चीज में बात करना चाहोगा, event blocking के बारे में, event blocking क्या होती है, event blocking में यह होता है कोई भी event आ रहा है, मालीजे कुछ ऐसा event आ जो programming से related है, आप लोग कर दीजे, आप उसके बारे में लिखिए, आप लो जो ब्लॉग है वो अलग से निकल के आएगा और आप लोग को जो है success जरूर से मिलेगी, अब यहाँ पर जो है मैं एक और चीज की बात करना चाहूँगा, मैं Udemy की बात करना चाहूँगा, Udemy और उस तरह की और भी similar websites है, tutoring websites, अब tutoring websites में क्या होता है कि आप लोग जाते है आप लोग एक course देते हैं पूरा और उस course का इक intro देते हैं, आप कहते हैं कि यह मेरा course है, यह content है, मैं ऐसे ऐसे जो है अपने course में पताऊँगा, और अगर आप बाचल लगे आप एंडॉल करो, इंडॉल होते हैं लोग, मार लोग शुरूर की अदस students ने, उनको अच्छा ल रुपय में, कुछ अच्छा किया है, आपने बहुत editing किये, पैसा लगाया है, 5000 रुपय में, वो आप decide कर सकते हैं, वो Udemy की terms and condition और इस तरह की website से, वो terms and condition देती हैं, उसके हिसाफ से आप लोग को करना पड़ गा, एक code mentor करके website है, मैंने कभी use नहीं किये, but मेरे knowledge में है, त पर सकते हैं, और वहाँ पर जाके tutoring कर सकते हैं, लेकिन tutoring करने से पहले, आप लोग की अपनी skills से तनी strong होनी चाहिए, कि आप वो topic दूसरे को समझा दे, जब तक आप लोग को सबसे अच्छी देना, आप लोग कोई ची सही से समझ में नहीं आती, जब तक आप लोग समझा न आता रहता हूं, तो एक बार मैं खुच जरूर देखता हूं वीडियो को, या गलती से कुछ गलत तो नहीं बोल बैठा, और गलती से अगर मैं कुछ गलत बोल बैठा, और मैं कहूं कि या गलती से निकल गया मुझ से, और किसी student ने उसको बात को पत्थर की लगीर समझ के और कुछ कर दिया, अपना उसका कराब हो गया, तो बहुत गलत होगा, तो इसलिए मुझे इंशूर करना पड़ता है कि जो भी बात मैं बोल रहा हूं, और मैं फ्लो में भी बोल रहा हूं, तो वो एकदम सही होनी चाहिए, तो यह साई चीज आपको यहां पर ध्यान भी ल जैसी website पर जाए, महना इसमें भी लगई, मैं यह नहीं कर रहा हूं कि आप लोग को जो है, यह कोई जुआ है, यह कोई ऐसा जादू का पिटा रहा है कि आप लोग को कुछ भी आप लोग जाकर दब्बा खोलने और आपको सोने का खादाना मिल जानी है, ऐसा कुछ नहीं, आप लोग github.com पर जाए, github पर बहुत अच्छे-चे quotes रखे होते हैं, लोग development करते हैं, जिसे नंपा जैसी library है, psychic learn जैसी library है, और pandas जैसी library है, अच्छे जी libraries है, उस पर लोग development करते हैं, वो development जो लोग करते हैं, बहुत बड़े-बड़े clients वहाँ पर आते हैं comment करने के जिले करते हैं कि, सिर्फ comment करते हैं कि मैं ये नहीं कर पा रहा हूं, मैं वो नहीं कर पा रहा हूं, आप उनको pitch कर सकते हैं, मेरा एक दोस्त है, उसने ये technique यूज किये, और उस technique से उसको धाई लाग रुपय का project मिला है, तो आप यकीन नहीं करेंगे कि धाई लाग रुपय से था, एक multi-racking company से था, और वो उसके लिए कोई बड़ी चीज नहीं होती है, उन लोग के लिए डाई लाग रुपय कोई बड़ी चीज नहीं होती है, अगर आप जो है, काम सटीक करके दे सकते हैं, तो लोग के लिए कोई पॉब्लम नहीं है, तो आप लग गितव.com पे चाहें, और ये काम YouTube पे भी हो सकता है, लेकिन YouTube पे अच्छा नहीं हो सकता है, जितना GitHub वो Stack Overflow पे हो सकता है, अब Stack Overflow पे जो है, आप कभी-कभी comment भी नहीं कर पाएंगे, reputation आपको बढ़ानी पड़ती है, जैसे कि मेरी थोड़ी बहुत reputation है, मैंने एक दो answer नहीं लिखे है, Stack Overflow पे मैं ज्यादा नहीं लिखता हूँ, लेकिन अगर आप लोग answer लिखे है, Stack Overflow में लोगों की problem को solve करें, बैटें, तो आपकी reputation इवेंचुली बढ़ीगी, आपके answer प आपको इतने पैसे देने होंगे, और मैं सारा काम करूंगा, आपको टैंशन लेने की जरूरत नहीं है, इस तरह आप पेच कर सकते हैं, अब यह कितना सही, कितना गलत, आपको पास कितना time ये करने का, कितना नहीं, इन सब में नहीं जाओंगा, अगर आप लोगों के पास time है ये सब करने का, एक तो आप time waste ना करें इस सब में, यह नहीं कि आप लेके बैढ़ गए GitHub को, दो तीन घंटा, चार घंटा, पुरा दिन, अपनी skills पर टाइम लगाई है, थोड़ा सा part-time में आप ये कर सकते हैं, आपने अपर पर proposal लिख लिख लिए, उसके बाद एक दिन हैं, और आप लोग अगर जाएं उस website पर, GitHub पर और वहाँ पर जाकर देखें, तो लोग चाहते हैं, सिर्फ उतर निवो जो library वहाँ पर है, जो code-based वहाँ पर है, उसको आप implement करके उनको दे रहें, तो वो लोग आपको अच्छे पैसे देंगे, तियार हो सकते हैं, तो यह अच्छे से लिखना comment को, प्लीज लिखिये comment को, अगर आप लोग ने एक भी रुपय कमाया, कभी, अगर सो रुपय भी आपने कमाया, तो आप लोग लिखो, मैंने भी एक बार, जो है बहुत छोटी नोटे amount लेकर मैंने प्रोग्रामिंग की हुई या अप पर, अपर पर मैंने काम किया हुआ एक टाइम पर, तो उसमें कोई गलत नहीं है, आप लोग मैनत करते हैं, आपको पैसे मिलते हैं, और eventually आप grow करते हैं, और यही, this is what life is all about, you know, तो आप लोग जो है ऐसे कर सकते हैं, आप लोग comment में मुझे दरूब से बताएं, अगर आप लोग कोई इस पढ़ा सकते हैं, लोगों को सिखा सकते हैं, जैसे कि मैं कर रहा हूँ, जैसे कि यह बाद्याम है, यह बाद्याम को इस्तेमाल करके आप लोग पढ़ा सकते हैं, और पढ़ाने के बद आप लोग, अगर आप लोग के पास 1000 subscribers होए, और 4000 डावल का वाश टाइम हो, जो की YouTube का requirement है आज की तारीख में, तो आपके चैनल पर ads आएंगे, आपके चैनल पर जो है, आप ethical ads serving करेंगे, और आप लोग आप से पैसे का बाद सकते हैं, अब यहाँ पर मैं एक बात यहाँ पर highlight करना चाहूँगा, YouTube पर मुझे काफी experience है, तो बस इतना कहना चाहूँगा, जो जि निकालना पड़ेगा, वीडियो बनाने के लिए, script लिखने के लिए, क्या आप बढ़ाने वाले, फिर आपको एक वर खुद भी देखना पड़ेगा, यार क्या बनाया है, मैंने वीडियो में क्या बोला, तो इसमें थोड़ा था टाइम लगेगा, तो आप लोग जो है, ऐ कुछ को शरम आती है, केमरे के सामने, अब मैं यह नहीं कहär रहा हूँ कि आप लोग आए, केमरे के सामने आखना जरूर ही है, अगर आपके पास वो skill है, अगर आपके पास वो skill set है, अगर आप लोग जो है पढ़ा सकते है, आप कम्यूनिकेट कर सकते हैं लोगों से, तो आ प्रशा करते हूं आप लोग को यह अच्छे लगा है कैसे आप लोग को लगे यह तरीकह और आपके साब से सबसे एफेक्टिफ तरीकह क्या है आप लोग कमेंट सेक्षिन मुझे जरूर से बताएं मैं आप लोग को सुनना जरूर पसंद करूंगा और मैं देखते हूं कि से बताएं आप इस बात को और मैं आपके कमेंट को इंतिजार कर रहा हूं और इस वीडियो को सपोर्ट करना चाते हैं और आप लोग प्रोग्मिंग में इस सीखने में इंटर सकते हैं तो मेरे चैनल पर जाहिए हैं मैंने आपपर टुटर्स अप्लोड कर रखें आप चाहिए एक बाव विजिट कीजै मैंने काफी चेशी चेशी बना रखें यह उप्रोग अपको जरूर से फायदा होगा तो मैं आशक करता हूं कि आप लोग को यह पसंद आयोगा और इस वीडियो आप लोग जरूर से शेर और इस वीडियो आप लोग ने लाइक टो करी द पीडिए रपस्चाराइब